हेलो एवरीवन, मैं हूं adarsh gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर होने वाला है ADR सब्जेक्ट के ही एक टॉपिक के ऊपर, जो कि है माध्यस्थम् का गठन, माध्यस्थों की नियुक्ति एवं माध्यस्थों के नियुक्ति के बाद क्या उन्हें चुनौती दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती है। अगर उन्हें चुनौती दी जा सकती है तो उन चुनौतियों के क्या-क्या आधार होंगे, इन सबको आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। इसके साथ ही माध्यस्थ एवं माध्यस्थ अधिकरण किसे कहते हैं, माध्यस्थियों की नियुक्ति किस, आ, धा-, किस अधिनियम की किस धारा में दी गई है और उनके क्षेत्राधिकार क्या होते हैं, ये भी हम देखने वाले हैं। इससे पहले माध्यस्थम् टॉपिक के ऊपर हम दो वीडियो बना चुके हैं। पहली वीडियो में हम माध्यस्थ की हिस्ट्री के बारे में, उसके लाभ के बारे में, माध्यस्थों को क्यों रखा जाना चाहिए, इसके कितने प्रकार होते हैं, ये सब देख चुके हैं। और दूसरी वीडियो में माध्यस्थ करार के बारे में, माध्यस्थ कॉन्ट्रैक्ट के बारे में देख चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो यहाँ आई बटन पर आपको उनकी लिंक मिल जाएगी, आप जाकर के वो देख सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज की वीडियो कुछ लंबी हो सकती है, ज़्यादा टॉपिक, ज़्यादा बड़ा टॉपिक है थोड़ा, तो वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन लास्ट तक आप देखिएगा। वीडियो के बीच में मैंने आपको एग्जाम के लिए एक अच्छी टिप भी दी है, तो देख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। माध्यस्थम् का गठन के बारे में जानने से पहले हमें ये जान लेना होगा कि दो टर्म आती है, पहले भी मैं बता चुका हूँ, एक बार आपको वापस बता देता हूँ। एक टर्म आएगी माध्यस्थम् Arbitration और दूसरी टर्म आएगी माध्यस्थ यानी कि आर्बिट्रेटर। इन दोनों में क्या बेसिक फर्क है? माध्यस्थम् जो है वो उस प्लेटफॉर्म को कहा जाता है जहां पर दोनों पक्षों के विवाद को सुन करके उनका निर्णय दिया जाता है, और माध्यस्थ उस व्यक्ति को कहा जाता है जो व्यक्ति दोनों पक्षों को सुनता है और उनके विवादों का निपटारा करता है। वो व्यक्ति एक भी हो सकता है और अनेक व्यक्ति भी हो सकते हैं। तो माध्यस्थ किसे कहते हैं? माध्यस्थ उस व्यक्ति को कहते हैं जो दोनों पक्षों के विवादों को सुनता है और सुन करके उनका निर्णय देता है। ऐसे व्यक्ति को माध्यस्थ कहा जाता है। माध्यस्थ को माध्यस्थम् की धुरी भी कहा गया है। माध्यस्थ को माध्यस्थम् की धुरी भी कहा गया है। अब बात करें माध्यस्थ अधिकरण की। माध्यस्थ अधिकरण माध्यस्थम् को ही माध्यस्थ अधिकरण कहा जाता है। अब माध्यस्थम् को माध्यस्थ अधिकरण क्यों और कब कहा जाता है? जब माध्यस्थ व्यक्ति जो है दोनों व्यक्तियों के, दोनों पक्षों के विवादों को सुन रहा होता है, तो उस समय उस माध्यस्थ को माध्यस्थ नहीं कह करके माध्यस्थ अधिकरण कहा जाता है। अब माध्यस्थ अधिकरण जो है या तो एक व्यक्ति भी हो सकता है या पूरा समूह भी हो सकता है, एक से अधिक व्यक्ति भी हो सकते हैं, जैसा कि माध्यस्थ होता है। यानी कि सेम माध्यस्थ ही है, उसे जब वो सुनवाई कर रहा होता है किसी विवाद की, तब उसे माध्यस्थ अधिकरण कहा जाता है। अब बात करें माध्यस्थ की नियुक्ति की। माध्यस्थ की नियुक्ति की जो आ, बात है ये किस अधिनियम में दी गई है? माध्यस्थम् एवं सुलह अधिनियम उन नाइनटीन 96 के अंतर्गत। माध्यस्थम् एवं सुलह अधिनियम 1996 की धारा 11 के अंतर्गत जो है माध्यस्थ की नियुक्ति की प्रावधान बताए गए हैं। क्या क्या प्रावधान है? धारा 11 में यह बताया गया है कि जो माध्यस्थों की जो नियुक्ति होगी, माध्यस्थ की जो नियुक्ति होगी, वो नियुक्ति पक्षकारों द्वारा होगी। दोनों पक्षकार जो है पार्टीज है, जैसे कि हम लास्ट वीडियो से, फर्स्ट वीडियो से ही हमारा एक एग्जाम्पल चलता आ रहा है, उस एग्जाम्पल को ही यहाँ कंटिन्यू करते हैं कि ये आप हैं एवं ये आपका फ्रेंड है। आप दोनों ने मिलकर के एक llb चाय वाला, एक llb चाय वाला नाम से एक होटल खोल दी, एक फर्म खोल दी। दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं चाय बनाऊंगा, आपने कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं चाय बनाऊंगा और आपका दोस्त जो है वहाँ कोई भी नाश्ता का सेंटर लगाएगा उसी होटल में। आप दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट किया और आप दोनों ने ये कॉन्ट्रैक्ट में ये भी लिखा कि हमारे बीच अगर भविष्य में कोई विवाद हुआ तो हम माध्यस्थ तरीके द्वारा इसका निपटारा करेंगे और हमारे जो माध्यस्थ चुने गए हैं उन माध्यस्थों के द्वारा इसका निपटारा किया जाएगा। ये हमारा एग्जाम्पल फर्स्ट वीडियो से चलता आ रहा है, आप फर्स्ट वीडियो से ही देखेंगे तो आपको कंटिन्यू रहेगा और अच्छे से समझ में आएगा। तो अगर आपने नहीं देखा तो आप प्लीज़ जाकर के देख के आए। तो धारा 11 में ये कहा गया कि पक्षकारों द्वारा, यानी कि दोनों पक्षकारों द्वारा ही माध्यस्थम का चुनाव किया जाएगा और माध्यस्थम ऐसा चुना जाएगा जो उनकी फील्ड में अच्छा हो, उन्हें जैसा जो व्यक्ति सही लगता हो उन व्यक्तियों को वो माध्यस्थम के रूप में चयन करेंगे। अब माध्यस्थम जो है, माध्यस्थ जिन व्यक्ति को, माध्यस्थ जिस व्यक्ति को चुना जाएगा वो व्यक्ति विदेशी भी हो सकता है। ये धारा ग्यारह एक में, धारा ग्यारह कोष्टक एक में लिखा गया है कि माध्यस्थ जो है वो व्यक्ति किसी भी राष्ट्रीयता से उस व्यक्ति का कोई भी माध्यस्थ के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, चाहे वो भारतीय हो सकता है चाहे वो विदेशी व्यक्ति भी हो सकता है, परंतु कोई अन्य करार नहीं किया गया हो। अगर कोई ऐसा करार कर दिया गया है कॉन्ट्रैक्ट के टाइम कि जो हमारा माध्यस्थ होगा वो इंडियन ही होगा या किसी विशेष देश का निवासी ही होगा, तो ऐसी स्थिति में उसी देश का निवासी होना चाहिए, या फिर अगर इंडियन का कॉन्ट्रैक्ट किया गया तो वो इंडियन ही होना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा कोई विशेष करार नहीं किया गया है, विशेष रूप से लिखा नहीं गया है, तो व्यक्ति, वो जो व्यक्ति है वो विदेशी भी हो सकता है, भारतीय भी हो सकता है। उस पर माध्यस्थ के होने ना होने से, किसी दूसरे देश के होने से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो दो पॉइंट हो गए। पहला तो ये कि पक्षकार उसे खुद चुनेंगे, दूसरा ये कि वो विदेशी भी हो सकता है और भारतीय भी हो सकता है, उस पर उससे का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उसकी नागरिकता से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तीसरा पॉइंट है कि कितने ही सम संख्या में न हो, माध्यस्थ जो है वो कितने ही हो सकते हैं, चाहे एक माध्यस्थ हो या अधिक, एक से अधिक माध्यस्थ भी हो सकते हैं, परंतु वे माध्यस्थ सम संख्या में नहीं होंगे, वे हमेशा विषम होंगे। कैसे? या तो माध्यस्थ एक व्यक्ति होगा, या माध्यस्थ तीन व्यक्ति होंगे, या मध्यस्थ जो है पांच व्यक्तियों को माध्यस्थ रखा जाएगा। दो, चार, छह, आठ इस प्रकार से सम संख्या में माध्यस्थों को नहीं रखा जाएगा। क्यों नहीं रखा जाएगा, उसका एक विशेष कारण है। जैसे कि इसी एग्जाम्पल से समझते हैं, आपने एक माध्यस्थ रखा, आपके मित्र ने भी एक माध्यस्थ रखा। अब अगर आपके बीच में भविष्य में किसी प्रकार का कोई विवाद हो गया llb चाय वाला होटल को लेकर के, तो ऐसी स्थिति में आपने जो माध्यस्थ रखा वो माध्यस्थ ये कह देगा कि आप सही हैं, जो निर्णय है वो आपके पक्ष में दे देता है, और जो आपके मित्र ने जो माध्यस्थ रखा वो माध्यस्थ जो है वो ये कह देता है कि आपका मित्र सही है, आप गलत हैं। तो ऐसी स्थिति में एक विशेष निर्णय पर, एक अंतिम निर्णय पर पहुंचा नहीं जा सकता जब अगर सब माध्यस्थम होंगे। अगर चार माध्यस्थम हुए तो दो ने आपके पक्ष में बोल दिया और दो ने बी के पक्ष में बोल दिया, तो भी अंतिम निर्णय पर नहीं पहुंचा जा सकता। इसीलिए हमेशा विषम संख्या में माध्यस्थों की नियुक्ति की जाती है। जैसे तीन अगर माध्यस्थ हुए तो दो अगर एक एक के पक्ष में और दूसरा दूसरे के पक्ष में बोल जाएगा तो तीसरा जहां कहेगा वो निर्णय सही माना जाएगा। इसीलिए विषम संख्या में माध्यस्थों की नियुक्ति की जाती है। इसके अलावा माध्यस्थ की नियुक्ति के लिए ही माध्यस्थ में सुलह अधिनियम में ही उसकी धारा ग्यारह तीन में एक बात कही गई है। धारा ग्यारह तीन में क्या कहा गया कि तीन माध्यस्थों को नियुक्ति की जाए। तीन माध्यस्थों को वैसे तीन से ज्यादा भी कर सकते हैं, परंतु आइडियली तीन माध्यस्थों की जो है नियुक्ति की जाए। ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि यही एग्जाम्पल है कि अगर आपने एक माध्यस्थ की नियुक्ति कर दी, दूसरे ने दूसरे की कर दी और दोनों ने अपने अपने पार्टी के पक्ष में जिन्होंने नियुक्त किया उनके पक्ष में निर्णय दे दिया, तो अंतिम निर्णय पर नहीं पहुंचा जा सकता। इसके साथ ही इस ग्यारह धारा ग्यारह तीन में ही इन तीन माध्यस्थों को चुनने की प्रक्रिया के बारे में भी बताया गया। कैसे कि एक व्यक्ति जो है, जैसे एक पार्टी जो है वो अपना माध्यस्थ चुनेगी, दूसरी पार्टी जो है वो दूसरा अपना माध्यस्थ चुनेगी, और जो दोनों माध्यस्थ हैं ये माध्यस्थ माध्यस्थ मिल करके एक तीसरे नए माध्यस्थ का चयन करेगी, और ये माध्यस्थ जो है ये तीसरा माध्यस्थ होगा और ये इन दोनों माध्यस्थों द्वारा चयन किया जाएगा, इन दोनों पार्टीज द्वारा चयन नहीं किया जाएगा, इन दोनों माध्यस्थ द्वारा चयन किया जाएगा। लेकिन जब ये दोनों पार्टीज माध्यस्थ का चयन कर लेती है या फिर एक पार्टी माध्यस्थ का चयन कर लेती है और दूसरे पार्टी को सूचना दे देती है कि आप भी अपना माध्यस्थ चयन कर लीजिए, और ऐसी स्थिति में वो तीस दिनों के अंतर्गत, ये एक लिमिटेशन है कि तीस दिनों के अंतर्गत या वो पार्टी या फिर ये दोनों माध्यस्थ मिलकर इस तीसरे माध्यस्थ को तीस दिनों के अंतर्गत अगर उसका चयन नहीं कर पाते हैं तो ऐसी स्थिति में उस प्रोसेस को आगे बढ़ा दिया जाएगा और न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति को जो है माध्यस्थ के रूप में नियुक्त कर दिया जाएगा। जब उसकी आवश्यकता होगी तब न्यायालय जो है अपनी ओर से वहां एक माध्यस्थ रख देगा, माध्यस्थ को नियुक्त कर देगा। अब इसी में एक केस है Neeraj Kumar Bohra versus Union of India, A R दो हजार नौ, कोलकाता का एक केस है, 59 पेज नंबर। इस केस में क्या कहा गया है? इस केस में न्यायालय द्वारा यह कहा गया है कि जिस माध्यस्थम को अगर तीन माध्यस्थ नहीं हुए, दो माध्यस्थ हुए और न्यायालय ने अगर किसी माध्यस्थ को चुना है तो वो माध्यस्थ जो होगा न्यायालय ये देख करके माध्यस्थ को चुनेगा कि क्या योग्यता रखी गई थी। आपने अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम ये योग्यता रखी कि हम भाई नया बिजनेस कर रहे हैं, तो नए बिजनेस में आप दोनों ने ऐसे माध्यस्थ को रखा जिस व्यक्ति को बिजनेस का नॉलेज हो, तो न्यायालय जिस माध्यस्थ को चुनेगा वो व्यक्ति भी ऐसा ही होगा जिसे बिजनेस का नॉलेज हो, क्योंकि आपने ये बात कॉन्ट्रैक्ट में लिखी हुई थी। तो न्यायालय कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ करके आपकी आवश्यकता अनुसार जो माध्यस्थ की जो रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट के अनुसार ही माध्यस्थ का चयन करेगा। इसके साथ ही इसी केस में एक बात और कही गई है, एक विशेष बात कही गई है। वो बात ये कही गई है कि हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था कि माध्यस्थ जो है न्यायालय माध्यस्थ नहीं हो सकता या फिर कोई न्यायाधीश जो है माध्यस्थ नहीं हो सकता, परंतु अगर कोई ऐसा न्यायाधीश है जो रिटायर हो गया है, उसके सेवानिवृत्त हो गया, उसका कार्यकाल पूर्ण हो गया है, तो क्या ऐसा व्यक्ति माध्यस्थ बन सकता है? तो इस केस में ही Neeraj Kumar Bohra versus Union of India के केस में ही, कोलकाता का केस है, इसमें ये बात कही गई थी कि कोई रिटायर्ड जज भी है, जो रिटायर्ड सेवानिवृत्त जो न्यायाधीश है, वो भी माध्यस्थ के रूप में नियुक्त नहीं हो सकता, उसे भी माध्यस्थ के रूप में नहीं माना जाएगा, उसे माध्यस्थ के रूप में नियुक्त नहीं कहा जाएगा। तो ये केस एक इंपॉर्टेंट केस है। अगर माध्यस्थ के ऊपर, माध्यस्थम के गठन के ऊपर या उनकी नियुक्ति के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आता है तो ये केस लिखना ही लिखना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट केस है। अब बात करते हैं माध्यस्थ के क्षेत्राधिकार के ऊपर। जनरली क्षेत्राधिकार को अगर आप बुक्स में पढ़ने जाएंगे तो ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर ही केवल क्षेत्राधिकार के ऊपर ही 10 मिनट की अलग से वीडियो बन सकती है। लेकिन एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है क्षेत्राधिकार का नहीं आता है। माध्यस्थम टॉपिक के अंदर जब आप पढ़ेंगे या तो इनके गठन के बारे में क्वेश्चन आएगा या इनकी चुनौतियां दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती है, और चुनौतियों को क्या क्या आधार है, प्रक्रियाएं, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। इसके क्षेत्राधिकार के ऊपर कभी क्वेश्चन नहीं आता है। अब मैं जो आपको टिप देने वाला था वो टिप दे देता हूँ कि आप लोग अगर कर रहे हैं तो आप लास्ट 5 ईयर के पेपर को अच्छे से पढ़ लीजिए। आपकी यूनिवर्सिटी के मिले तो और भी अच्छा, और अगर आपको आपकी यूनिवर्सिटी के नहीं मिले तो किसी और भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के आप 5 ईयर के पेपर को लीजिए और उनके सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ लीजिए। आंसर नहीं मिले कोई बात नहीं, सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ने से आपको ये आइडिया हो जाएगा कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, क्वेश्चन किस प्रकार से बनते हैं, ये चीज़ का आइडिया आपको मिल जाएगा। अगर आपको क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं या ओल्ड पेपर नहीं मिल रहे तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं अगली एक वीडियो बना दूंगा, उसमें LLB के सारे ही सब्जेक्ट के 5-5 ईयर के पेपर को इकट्ठा कर करके मैं उसमें उस वीडियो में एक लिंक दे दूंगा जिससे आप सारे पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं क्षेत्राधिकार के ऊपर। क्षेत्राधिकार वैसे तो बहुत बड़ा टॉपिक है, परंतु हम यहाँ शॉर्ट में समझेंगे क्योंकि ये ना आता है ना इसको ज़्यादा लिखने की आवश्यकता होती है। तो क्षेत्राधिकार भी है किसमें, माध्यस्थम् है सुलह अधिनियम के अंतर्गत ही धारा 16 धारा 17 में क्षेत्राधिकार के बारे में बताया गया है।
धारा सोलह एवं सत्रह में कॉम्बाइंड रूप से यह बताया गया है कि जो माध्यस्थ होंगे वो जो निर्णय देंगे वो निर्णय केवल उस सीमित क्षेत्र में ही होना चाहिए। किस सीमित क्षेत्र में? जिसके अंतर्गत, जैसे इन दोनों ने विवाद के बीच में इन दोनों ने जो कॉन्ट्रैक्ट किया था उसमें क्या लिखा था कि हमारे इस बिजनेस से रिलेटेड अगर कोई विवाद होगा तो उसको जो है माध्यस्थ सॉल्व करेंगे। तो जो बिजनेस के लिए, जिसके लिए उन्हें नियुक्त किया गया है, वे केवल उसी बिजनेस से रिलेटेड कोई विवाद होंगे तो ही उसमें अपनी भागीदारी देंगे, अपने ओर से कुछ कहेंगे। अगर इन दोनों का कोई अलग बिजनेस चलता है जिसमें इन्होंने माध्यस्थ नहीं चुना गया है तो वे माध्यस्थ जो है उस अलग बिजनेस में इनके कोई राय नहीं दे सकते, ना इनके विवादों को सुन सकते हैं। दूसरा ये कि ये इनकी पर्सनल लाइफ में इनकी पर्सनल मैटर्स को नहीं सुन सकते, पर्सनल चीज़ों के ऊपर अपनी कोई राय या अपना कोई निर्णय नहीं दे सकते, उसके लिए भी इन्हें नहीं चुना गया है। यानी कि कुल मिलाकर के बात यही है कि जिस काम के लिए इन्हें चुना गया है वे केवल उस काम में मर्यादा में रह करके जो कोर्ट के द्वारा जो इनको शक्तियां प्राप्त है उन शक्तियों का ही प्रयोग करते हुए उसी क्षेत्र में, उसी अपने सीमित क्षेत्र में रह करके निर्णय दे सकते हैं, कार्य कर सकते हैं। यही उनका क्षेत्राधिकार होगा। ये कहा धारा सोलह एवं धारा सत्रह में लिखा गया। अब बात करें कि क्या माध्यस्थम को चुनौती दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती। माध्यस्थम से चुनौती से मतलब है कि ए व्यक्ति और बी व्यक्ति ने जो माध्यस्थ चुने हैं, अब जब इनके बीच में अगर कोई विवाद हो जाता है तो ए व्यक्ति चाहता है कि ये माध्यस्थ गड़बड़ है, मैं इसको चुनौती देना चाहता हूँ, तो क्या वो चुनौती दे सकता है या नहीं दे सकता? तो हाँ, वो चुनौती दे सकता है। कैसे? नियुक्तियों को चुनौती हाँ दे सकता है। चुनौती के बारे में कहा गया गया है? इसी अधिनियम की धारा बारह तीन में चुनौतियों के बारे में बताया गया है। चुनौतियों दो स्थितियां उत्पन्न होने पर माध्यस्थ को चुनौती दी जा सकती है, माध्यस्थ को चुनौती दी जा सकती है। पहली स्थिति क्या है कि माध्यस्थ की स्वतंत्रता या निष्पक्षता पर कोई युक्तियुक्त संदेह बनता हो, यानी कि इन दोनों के बीच में ऐसा कोई विवाद हो जाए जिस पर इनको माध्यस्थ के पास जाना पड़े और माध्यस्थों के पास जाने पर ए को ऐसा लगे कि जो माध्यस्थ हैं वो ईमानदार नहीं है, वो बी के साथ मिला हुआ है। जैसे ए ने अपने बेस्ट फ्रेंड को माध्यस्थ के रूप में चुना, बी ने अपने बेस्ट फ्रेंड को माध्यस्थ के रूप में चुना, लेकिन बाद में जाकर के पता चला कि ए ने जिस माध्यस्थ को चुना था वो बी का पहले से ही मित्र था और वो जबरदस्ती ए के पास आया था माध्यस्थ के रूप में। ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न हो जाती है। या फिर ए को ऐसा लगने लग जाता है कि बी जो है दोनों माध्यस्थ को डरा रहा है, धमका रहा है, उन पर कोई प्रेशर बना करके अपनी ओर जो है विवाद को जो है अपनी ओर लाने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी ए जो है उसको चुनौती दे सकता है। दूसरा पॉइंट यही है कि माध्यस्थ पक्षकारों द्वारा निर्धारित योग्यता नहीं रखता हो, यानी कि ए और बी ने इन माध्यस्थों को किस लिए चुना था, कब चुना था, किस परिस्थिति से चुना था कि इन दोनों को जो है जो माध्यस्थ चुने गए इनको बिजनेस का नॉलेज है, तो हम अब जो नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं उसमें ये हेल्प कर पाएंगे, अगर कोई विवाद हुआ तो उसमें हेल्प कर पाएंगे। लेकिन बाद में इनको जाकर के पता चलता है कि जिनको हमने चुना है उन्हें बिजनेस का कोई नॉलेज ही नहीं है, उन्होंने झूठ बोला था, तो ऐसी स्थिति में भी वो जो है माध्यस्थ को चुनौती दे सकते हैं। परंतु इसमें भी एक खास बात है, इसमें चुनौती तभी दी जा सकती है जब इनको जो इनकी निर्योग्यता है, जैसे इन, ये इनको बिजनेस नहीं आता, इसका पता माध्यस्थ चुनने के बाद में पता चले। जब इनको बाद में पता चले कि ये व्यक्ति इसके साथ मिला हुआ है, यानी कि अगर कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम ही इनको पता है कि ये व्यक्ति इसके साथ मिला हुआ है, इसका खास है, खास मित्र है, या फिर ये व्यक्ति जो है इसको बिजनेस का नॉलेज नहीं है, ऐसा अगर इनको कॉन्ट्रैक्ट के टाइम ही इनकी निर्योग्यता के बारे में पता है तो उसके ऊपर जो है ये चुनौती नहीं ला सकते। लेकिन अगर इनको बाद में पता चला है कि ये व्यक्ति जो है योग्य नहीं है या इस व्यक्ति ने इस प्रकार की कोई गड़बड़ की है, तो वो उसे चुनौती दे सकते हैं। कुल मिलाकर के कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद में इन्हें पता चलेगा तो ही वो चुनौती दे सकते हैं, उससे पहले वो चुनौती नहीं दे सकते। अगर उसे पहले से पता है तो उसे वो चुनौती नहीं दे सकते उस पॉइंट के आधार पर। अब बात करें चुनौती की प्रक्रिया क्या रहेगी, किस प्रक्रिया के अनुसार इसे चुनौती दी जाएगी। तो चुनौती की प्रक्रिया में भी दो पॉइंट है, कौन से, कि माध्यस्थम् अधिकरण के गठन की जानकारी होने के पश्चात पंद्रह दिन। माध्यस्थम् अधिकरण का जब गठन हो जाएगा, जब इन माध्यस्थ के रूप में चुन लिया जाएगा और ये विवाद कर, विवाद की सुनवाई करेंगे, तो ऐसी स्थिति में जब ये विवाद की सुनवाई करेंगे, इस बात का जब पता चल जाता है दोनों पक्ष को, तो जो पक्ष जो है चुनौती देना चाहता है, उस चुनौती, उस चुनौती देने वाले पक्ष को जब भी पता चलेगा, उस पता चलने के टाइम से पंद्रह दिन के टाइम तक का उसे समय मिलेगा। उस पंद्रह दिवस के भीतर भीतर उसे लिखित, लिखित रूप में जो किस कारण से उसे इसको चुनौती देता है, वो क्या कारण है इन दोनों में से कि स्वतंत्रता या निरपेक्षता नहीं रही है या फिर पक्षकारों ने अपनी योग्यता खो दी है, ऐसा अगर कोई भी कारण है, जो भी कारण है उसका, वो लिखित रूप में प्रेषित करेगा, तब जाकर के वो माना जाएगा। दूसरा ये कि धारा बारह तीन में, धारा बारह तीन में हमने पढ़ा था ये, ये दोनों योग्यताएं हैं। अगर धारा बारह तीन में वर्णित परिस्थितियों की जानकारी होने के पश्चात जैसे ही उसे पता चल जाता है कि वो व्यक्ति जो है स्वतंत्र या निरपेक्ष नहीं है, या फिर वो व्यक्ति जो है अपनी निर्धारित योग्यता जो हमने डिसाइड की थी वो योग्यता खो चुका है, तो ऐसी स्थिति में जब भी उसे पता चलता है तब उसे जाकर के लिखित रूप में जो है प्रेषित करना होगा, कारणों सहित उसे प्रेषित करना होगा कि इस कारण से हम इसे जो मध्यस्थ नहीं मानना चाहते और इसको चुनौती देते हैं। तो ऐसी स्थिति में मध्यस्थ अधिकरण डिसाइड करेगा कि वो वैलिड है या नहीं है। अगर वैलिड नहीं है तो वहां पर पंचाट जारी कर दिया जाएगा। बाद में वो न्यायालय का सहारा ले सकते हैं, परंतु एक बार के लिए पंचाट जो है जारी कर दिया जाएगा। तो आज का आपको वीडियो कैसा लगा, थोड़ा लंबा वीडियो था, परंतु आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होने पर मैं आप सभी के लिए ईजी लैंग्वेज में नोट्स उपलब्ध कराना शुरू कर दूंगा। नोट्स बनाने शुरू कर दिए मैंने, तो ईजी लैंग्वेज में आपको नोट्स अवेलेबल होने लग जाएंगे। Thank you.